इनके लब रंगी की निठाबरें तीर के जिसने करते हैं कि डिल में अगर कुफरिया वसवसे आते हैं इस किसम के तो क्या उससे भी आदमी काफिर हो जाता है और ऐसे पहले भी कई मरतबा सवाल आएं कि दिल में इस किसम के वसवसे आते हैं अल्ला उसकी जात के बारे में कि जो नहीं आने चाहिए यह इसी तरह बदमजब की बाते सुनकर बहुत से वसवसे दिल में पैदा हो जाते हैं और वो ख्याल आते हैं लेकिन यह के बाद में उसका बंदे ख्याल आता है कि यह गला थे तो कैसे इमान जाया होता यह नहीं होता तो महस दिल में कुफरिया वसवसे आने से जबके बंदा उसको जबान से बुरा ही जा और ये इसका एक्रार ना कर ले, कि हाँ ये बात ऐसी ही है, यहनि जो भी कुफर वाली बात होगी उस सूरत में, तो सिर्फ वस्वसे दिल में आये, तो उससे तो आदमी काफिर नहीं होगा, बलके ये इमान के पुखता होने की दलील है, कि वस्वसे उसी जगह पे आएंगे जहां इमान बंदे का होता है, तो शेतान लगतार वस्वसे डालके उसको जाय करने की कोशिश करता है, मसलें ये कि लिए बारे वस्वसे डालेगा कि लिए बारे वस्वसे डालेगा, इमान चला जाए और जिनको वस-वस उस गस्म के आते हैं तो उनके वख़ाइफ के लिए मैंने वीडियो बना रखी है चैनल की प्लेइसट में जाएं अगर आप ये चैनल मसाईल शरीयत पर देख रहे हैं वीडियो मसले शेरी चैनल पर देख रहे हैं तो वजाइफ की एक प्लेलिस्ट है सुन्य खादरी वजाइफ तो उसके अंदर इमान की हिफाज़त का एक वजीफा यानि एक वीडियो उसके अंदर कई सारे वजीफे हैं रोज इसी का मामूल बनाएं और फजीर की नमाज के बाद 11 मरतव सुरह इखलास पढ़ें तो इंशालला ताले इस इस किसम के वस्वसे वो नहीं आएंगे मगर ये के वस्वसे से इमान नहीं जाता